आज पानीपत के अंदर भी जगह जगह पर किसानों द्वारा जाम लगाया गया और चक्का जाम किया गया, नेशनल हाईवे को जो है बंद किया गया। आपको सबसे पहले ये बता दें कि फिलहाल हम खड़े हैं पानीपत रोहतक जो हाईवे है, वहां पर आप देख सकते हैं अभी भी जाम है और लगभग कुछ, कुछ देर का समय है, कुछ देर का जो है समय है, अभी जाम खुल जाएगा। लेकिन आपको बता दें कि नौल्था के पास कई किलोमीटर तक भारी वाहन है जो वो अभी तक रुके हुए हैं और जो डाइवर्ट जरूर करने का प्रयास किया गया था पुलिस द्वारा, लेकिन अभी तक नहीं किया गया। और बा-, बाहरी वाहन जैसे ही, अ, ब्राह्मण माजरा के, अ, रास्ते से आगे इसराना की तरफ निकाला जा रहा था तो उसके ऊपर भी रोक लगा दी गई है, उधर ट्रालियां अड़ा दी गई थी, बावजूद उसके अब कई किलोमीटर का जाम था। यदि बात की जाए पानीपत की तो पानीपत के अंदर लगभग उगराखेड़ी जो है सनौली हरिद्वार रोड है वहां पर भी जाम किया गया, मतलोडा में भी जाम रखा गया, पानीपत टोल पर भी जाम रखा गया। लगभग पांच से छह जगह ऐसी है जहां पर चिन्हित की गई थी, किसानों द्वारा निरंतर जाम रखा गया है। और दूसरी तरफ अभी भी जो है सड़क पर, अ, मंच से जो है अभी भी नेताओं द्वारा भाषण दिया जा रहा है और कुछ ही देर बाद अभी रोड को खोल दिया जाएगा, कुछ क्योंकि समय तीन बजने में कुछ ही देर बाकी है। और उसके बाद बाद यहाँ पर लगातार किसान बैठे हुए हैं शांतिपूर्ण ढंग से, लगातार उन्होंने अपना प्रोटेस्ट किया। संयुक्त किसान मोर्चा की तरफ से जो आह्वान किया गया था उस पर कहीं ना कहीं किसानों ने फिर से इस अपनी ताकत का एहसास कराया है। और, अ, देखिए दो, दोनों तरफ, अ, किसान बिल्कुल ट्रैक्टरों के साथ यहाँ पहुंचे थे और कुछ देर में यहाँ से अब जो सांकेतिक जो रोड जाम किया गया था उसको अब खत्म किया जाएगा और रोड सुचारू रूप से शुरू किया जाएगा। वहीं पुलिस प्रशासन द्वारा सत्ताईस जगह नाकेबंदी की गई थी, रूट को डाइवर्ट किया गया था ताकि किसी प्रकार से लोगों को दिक्कत समस्या न आए। लेकिन किसानों ने अपनी ताकत का फिर से एहसास कराया है, सरकार को ये दिखाया है कि जब जब संयुक्त किसान मोर्चा जिस तरह का आह्वान करता है उस पर वो खरे उतरते हैं। लेकिन खास बात यह है कि कल को जी जो बड़ी खबर हमारे पास आ रही है, कल को जो अभी सूत्रों के हवाले से खबर आई है कि घरौंडा से विधायक हरविंदर कल्याण जो है वो कल उनका एक कार्यक्रम है, उसको लेकर भी किसान कहीं ना कहीं विरोध कर सकते हैं, उसको लेकर भी तैयारी कर रहे हैं। और ऐसे में यहाँ से जो इनपुट्स हमारे पास निकल के आ रहे हैं, कल को हरविंदर कल्याण जो घरौंडा विधानसभा से भाजपा के विधायक हैं, उनका कार्यक्रम पानीपत के अंदर है तो वहां पर कहीं ना कहीं उनका विरोध हो सकता है। गौशाला में एक कार्यक्रम रखा गया है, उसमें तमाम मुख्य अतिथि के तौर पर नेताओं को, अफसरों को, तमाम लोगों को इसमें बुलाया गया है। लेकिन ये तो अभी फिलहाल जो है क्या रणनीति रहने वाली है उसके बारे में भी हमारी नजर रहेगी। लेकिन तीन घंटे की सांकेतिक हड़ताल के बाद अब शांतिपूर्ण ढंग से लगातार देखिए तिरंगे झंडों के साथ ट्रैक्टर ट्रॉलियों पर किसान यहाँ पहुंचे थे और ये सीधी तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं ये, और अपनी प्रतिक्रिया आप दे सकते हैं। लगातार इस खबर को आप ज्यादा से ज्यादा शेयर जरूर करें ताकि लोगों तक ये जानकारी पहुंचे। और क्योंकि कैमला गांव के अंदर जो है मुख्यमंत्री का एक किसान महापंचायत का एक कार्यक्रम था, उसमें भी किसानों ने विरोध किया था और वहां पर भी लगातार जो है मुख्यमंत्री को नहीं उतरने दिया गया था। वो एक घटना हुई थी, उसके बाद गुरनाम सिंह चढ़ूनी पर जो है आरोप लगे थे, उन्होंने उसको स्वीकार भी किया था और उसके बाद उन्होंने आह्वान किया था किसानों को कि किसी तरह से राजनीतिक तौर पर कोई यदि कोई कार्यक्रम या विधायक सांसद भाजपा का या संयुक्त गठबंधन की सरकार से कोई करता है तो उस पर कहीं ना कहीं जो है उसका विरोध किया जाना चाहिए। और उसी उसी कार्यक्रम के तहत कल भी एक कार्यक्रम है जिसमें हरविंदर कल्याण एक गौशाला जो है उसमें कार्यक्रम मुख्य अतिथि के तौर पर वो पहुंचेंगे और जिसको लेकर जो हमारे पास सूत्रों के हवाले से खबर है कि हरविंदर कल्याण का कल किसान विरोध कर सकते हैं, तो जिसको लेकर रणनीति है उस पर भी हमारी नजर रहेगी, उसके बारे में भी व्यापक तौर पर हम जानने का प्रयास करेंगे। लेकिन लेकिन फिलहाल जो है तैयारी कर ली गई है रोड को खोलने की। देखिए तमाम ट्रैक्टरों पर किसान है वो इसको हटाने की अब तैयारी कर रहे हैं और यहाँ तमाम देखिए दूसरी तरफ भी हम आपको दिखाना चाहेंगे। फिलहाल नोल नोलथा और इसराना के बीच में इसराना मंडी के पास यहाँ पर लगातार प्रयास कर रहे हैं। यहाँ पर रोड जाम किया गया था और पानीपत में विभिन्न जगह पर इस तरह से हरिद्वार रोड की बात हो, जींद रोड की बात हो और जो है लोकल जीटी रोड की बात हो, तमाम जगह यहाँ पर इसको कहीं ना कहीं जाम करने का प्रयास जो है सांकेतिक तौर पर यहाँ पर तमाम जो है किसान है उनसे भी जानने का प्रयास करेंगे। जी राम राम भाई।
राम राम भाई।
कहाँ से हो?
बामन माजरे था भाई।
ब्राह्मण माजरा।
हाँ।
तो वहां पर भी रूट डाइवर्ट करने का प्रयास किया गया था, वहां पर भी कह रहे हैं ट्राली अड़ा दी गई थी।
भाई सारे को उठा देंगे, सारा हरियाणा ब्लॉक कर देंगे।
अच्छा।
हाँ हमारी मांग माननी पड़ेगी ना, मांगा तो आएंगे तो बनवाऊंगे भाई, मंगवाऊंगे। हाँ
तो कल हरविंदर कल्याण जो है उनका एक कार्यक्रम है गौशाला में, ये कह रहे हैं कि किसान उसका विरोध कर सकते हैं, कि इस बारे में कोई जानकारी?
करेंगे भाई। हाँ कौन अटैक करे बिना सारे करेंगे, हमारे बड़े बूढ़े भी करेंगे, हम तो जवान है भाई, नौजवान है, सारे नौजवान लेकर सब ने गेला चलेंगे। हाँ।
जी।
आप कहाँ से?
बामण मजरे से।
क्या नाम है भाई?
सोनू।
ये जो है कल एक गौशाला में कार्यक्रम है, उसको लेकर के ये कहा जा रहा है कि हरविंदर कल्याण वहां मुख्य अतिथि के तौर पर पहुंचेंगे। कैमला गांव में भी मुख्यमंत्री का विरोध किया गया था, यहाँ पर इस तरह की कोई
सारा सौदा कर देंगे भैया।
सारा सौदा कर देंगे।
अच्छा,
हाँ, जहाँ बुढ़े चलेंगे सारे साथ चलेंगे।
सा, साथ चलेंगे।
हाँ।
तो ये देखिए तमाम किसानों से हम बातचीत कर रहे हैं और उनका ये कहना है कि लगातार आप देख पा रहे हैं कि यहाँ विरोध प्रदर्शन जो है, विरोध के तौर पर किसान लगातार उनका आह्वान है, उनका कहना है। युवा किसानों से बातचीत की गई है, उसके बाद और लोगों से भी बातचीत करेंगे। और यहाँ पर तीन बज चुके हैं, ये देखिए तस्वीरें, तीन बज चुके हैं। ये सीधे तौर पर अब जाम को खुलवाया जा रहा है, वो हम आपको दिखा रहे हैं लगातार, और तमाम तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। तो सीधे तौर पर हम आपको दिखा रहे हैं कि यहाँ पर अब तीन बजने के बाद यहाँ पर लगातार देख सकते हैं किस तरह से अब रणनीति तैयार की जा रही है। और हम आपको बातचीत कराएंगे, लगातार आप हमारे साथ बने रहें। ये देखिए अब हटाया जा रहा है, अब तीन घंटे का सांकेतिक धरना था, उसको अब वो किया जा रहा है, हटाया जा रहा है। अब सुचारू रूप से रोड चलेगा,
सुचारू रूप से रोड चलेगा जी। और सभी आसपास के ग्रामीणों ने, सारे भाइयों ने साथ दिया। छत्तीस बिरादरी आपने देखा यहाँ पे आई है। और कल का जो हरविंदर कल्याण का प्रोग्राम है उसके लिए आज रणनीति बनाई जाएगी और कल को पुरजोर
कहाँ पे कहाँ पे कार्यक्रम है, किस तरह की व्यवस्था, कैसे रणनीति, क्या क्या कुछ कहेंगे इस बारे में?
भाई रणनीति तो जी मैं आपको अभी नहीं बताएंगे हम पूर्ण रूप से। बाई रोड उन्होंने आना है, जिस भी रास्ते से वो आएंगे वहीं पे उनको काले झंडे दिखाए जाएंगे। और गांव में भी हम उन ग्रामीणों से भी बात करेंगे कि भाई मौजूदा विधायक है वो बीजेपी के, उसको ना बुलाकर किसी और भी भाई समाज से भी है जो गौशाला में दान देते हैं उनका मान सम्मान करो और उनका आगे लेके आओ और तब काम चलेगा। ये
अच्छा, कहाँ पे आने वाले हैं एक बार दर्शकों?
पुराना गौशाला में प्रोग्राम है और उसका विरोध करना है और पूरे जिले वासियों से भी अनुरोध है। ये वही हरविंदर कल्याण है जिसने घरौंडा में अपने किसान जाति को और रोड बिरादरी को तीस करोड़ रुपए में बेचने का एक ऐसा प्रयास किया कि अपने गांव में प्रोग्राम ना करवा के, ये कुटेल गांव का है विधायक है और इसने कैमला गांव में प्रोग्राम करवाया, कैमला गांव की बेइज्जती करवाई इसने। तो रोड बिरादरी का भी ये फर्ज बनता है कि ऐसे आदमी का बाइकाट किया जाए जो एक आदमी पूरी बिरादरी को बेचने की कोशिश कर रहा है।
तो इसको लेकर रणनीति कब बनाई जाएगी, कहाँ पे इस तरह की कोई?
आज आज रणनीति बनाई जाएगी जी और कल को कार्रवाई करेंगे जी।
देखिए, ये साफ तौर पर ये युवा किसान नेता आनंद जागलान थे और उनका कहना है कि कहीं ना कहीं अब कल का जो कार्यक्रम है उसको लेकर के वो रणनीति आज तैयार करेंगे। जैसे हमारे पास इनपुट्स आ रहे थे उसके बाद हमने बातचीत की और उसके बाद उन्होंने ये स्पष्ट भी कर दिया है कि किसान द्वारा लगातार रणनीति तैयार की जाएगी और उनका विरोध करना यहाँ पर सुनिश्चित किया गया है। ये साफ तौर पर देख रहे हैं। अब देखिए रा, रास्ते को खुलवा दिया गया है। ये सीधी तौर पर हम तस्वीरें दिखा रहे हैं। इस खबर को आप ज्यादा से ज्यादा शेयर करें क्योंकि अभी यही वही जगह है जहां पर सांकेतिक तीन घंटे की संयुक्त किसान मोर्चा के आह्वान पर कॉल जो की थी तमाम भारत में, वहां पर अब पानीपत से भी रोड जाम किया गया था। लेकिन ये देखिए अब जो बड़े-बड़े वाहन थे पीछे रुके हुए थे वो यहां से जाने शुरू हो चुके हैं और तमाम ये, ये तस्वीरें जो हैं ये सार्थक तस्वीरें, क्योंकि किसानों ने तीन घंटे का संकेत किया था, बारह बजे उन्होंने जाम किया और तीन बजे, पूरे तीन बजे इसको खोल दिया गया। ये तस्वीर जो है ये सीधे तौर पर किसानों ने कहा कि वो शांतिपूर्ण ढंग से अपने प्रोटेस्ट को आगे बढ़ा रहे हैं और शांतिपूर्ण ढंग से ये आगे बढ़ाएंगे। उन्होंने किसी तरह का, क्योंकि हमने तीन घंटे लगातार यहाँ पर कवरेज की है और वो कवरेज में आपको दिखाया किस तरह से बड़े बुजुर्ग तमाम लोग यहाँ बैठे हुए थे, महिलाएं भी इसमें शामिल थी, हवन यज्ञ यहाँ पर किया गया था और तीन बजने के बाद ये तस्वीरें यहाँ से देखिए रोड बिल्कुल खाली हो चुका है और वाहन आने जाने शुरू हो गए हैं। बड़े-बड़े वाहनों को आप देख पा रहे हैं स्क्रीन में और यहाँ से अब सुचारू रूप से आगे बढ़ने लगे हैं। तो ये, ये साफ तौर पर हम जानने का प्रयास करेंगे, ए, कब से खड़े थे भाई साहब आप, कहाँ पर, कहाँ पर खड़े हुए थे, कहाँ जाम?
भाई पीछे खड़े थे, बहुत लंबा जाम है।
अच्छा,
हमें कोई दिक प्रॉब्लम नहीं हुई जाम में। अच्छा ना खा, नाश्ता मिला, खाना मिला हमारे को नाश्ता जाम में।
अच्छा, कोई दिक्कत परेशानी?
हाँ कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई परेशानी नहीं हमारे को।
किसानों को लेकर के क्या कुछ कहेंगे?
भाई हम समर्थन में इसमें, ड्राइवर बेशक है पर किसान के बच्चे तो किसान के हैं ना हम। हाँ हाँ फुल समर्थन करते हैं भाई तन मन।
कहाँ से कहाँ जाना था आपको?
हम इधर से जम्मू से आए थे, अपने घर जा रहे थे रोहतक में।
रोहतक जा रहे थे, बीच में कोई दिक्कत परेशानी?
हाँ नहीं कोई दिक्कत नहीं हमारे हमारे को।
ऐसे में किसान जगह जगह मिले होंगे आपको?
हाँ बहुत मिले भाई हमारे किसान।
अच्छा,
और
उनकी व्यवस्था से कोई दिक्कत?
भाई पूरी व्यवस्था कर रखी है हर जगह जहाँ भी है गाड़ी रुकी है वहाँ खाने का हर चीज़ का हर प्रबंध मिला है हमारे को, चाय नाश्ता जो भी है मिलता है हमारे को मिला है।
ये प्रशासन की तरफ था, किसानों की तरफ?
ये किसानों की तरफ से है, हम लोगों की तरफ से है।
शुक्रिया बात करने के लिए। ये देखिए कंटेनर लेकर ड्राइवर जो है जम्मू कश्मीर से रोहतक की तरफ जा रहे हैं और उन्होंने कहा कि वो शांतिपूर्ण ढंग से किसी प्रकार की कोई उन्हें दिक्कत नहीं है और उन्होंने किसानों का भी समर्थन किया है। ये एक तरफ से, जहां दूसरी तरफ ये कहा जा रहा था कि रोड पर चलने वाले वाहन और जो बड़े-बड़े ट्रक हैं आमतौर पर उनको ही रोका जाता है, लेकिन उनको, उनका समर्थन कहीं ना कहीं आप देखने को मिल रहा है। और महिलाएं हैं। ताऊ जी राम राम, कहाँ से कहाँ से आए थे आप?
सहारनपुर से। सहारनपुर से।
अच्छा, जा कहाँ रहे हो?
बॉम्बे।
कोई दिक्कत परेशानी?
बहुत परेशानी तो आई भी, भी जामा खड़े।
किसानों को लेकर के क्या कुछ कहेंगे?
भाई हम तो कहा अच्छा होना चाहिए, सबका भला होना चाहिए, जो मांग है वो वापस होनी चाहिए, होनी चाहिए।
होनी चाहिए, समर्थन करते देखिए, आमतौर पर आमतौर पर हर व्यक्ति का यही कहना है कि वो किसानों का समर्थन करते हैं और जिस तरह से ये दिक्कतें परेशानी है वो आ रही हैं, तो ऐसे में सरकार को सोचना चाहिए।
हाँ बिल्कुल करते।
और सहारनपुर से ये ड्राइवर थे, आगे वो जा रहे थे, उनका यहाँ पर उन्होंने उनकी प्रतिक्रिया भी हमने ली। तो इस बारे में आप लोग क्या कहते हैं, इसके बारे में आप जरूर बताएं। और कहाँ कहाँ पर आंदोलन हुआ, कहाँ कहाँ पर रोड जाम हुआ, इसके बारे में भी आप कमेंट बॉक्स में अपनी जानकारी, अपनी जो है जानकारी साझा कर सकते हैं। और इससे अलग जो हम आपको बड़ी खबर आपको पहले भी बताई और फिर से बता रहे हैं कि योजनाबद्ध तरीके से किसानों ने ये जरूर ऐलान किया है कि कल को घरौंडा विधानसभा क्षेत्र से विधायक जो हैं हरविंदर कल्याण, वो भारतीय जनता पार्टी के हैं और कल वो गौशाला इसराना विधानसभा में वो पहुंचने वाले हैं और उसको लेकर के उन्होंने ये साफ तौर पर ये जरूर कहा है कि उनका विरोध किया जाएगा। किसानों ने ये आग्रह भी किया है उन लोगों से कि कैमला गांव की घटना के बाद जिस तरह से अ, सामने आई थी बातें, वो उसको लेकर भी लोग ग्रामीण समझे। और अब देखना यह दिलचस्प होगा कि कल के इस पूरे घटनाक्रम पर किसानों का क्या रुख रहता है और क्या विधायक, सवाल ये खड़े होते हैं, क्या विधायक वहां पहुंचेंगे, क्या वहां पर पहुंचने के लिए अ, किसान उनका विरोध करेंगे या उनको अ, जाने दिया जाएगा, या किस तरह की तमाम बातों पर जिस तरह का भी वहां नजरिया रहने वाला है वो भी हम तस्वीरों के माध्यम से आपको दिखाएंगे। और रात को किसानों की क्या रणनीति रहेगी, इस पर भी हमारी चर्चा रहेगी। इस खबर को आप ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और आपका इस बारे में क्या कहना है ये जरूर हमें बताएं। सहयोगी संदीप कुमार के साथ जितेंद्र अहलावत, इसराना City Tehelka के लिए।